असलाम अलेकुम है मैं नाहीदावानौ मेरा नाम नाहीदावानौ है और मैं यह जो होम मेडिशन तयार करती हूं घर मेडिशन तयार करती हूं तो आज एक मेडिशन यह बना रही हूं यह तो मैं हमेशा अपने घर में जलाती हूं इसको जलाती हूं कि आज आप सब लोग निek शेर कर रहे हूं बना रहे हूं आप सब लोग इसको भी इस्ता माल करें और आपने अपने घरों में जबी तकलीफ है है वायरेस है बकार है फ्रेण कोड़ें चुंतिया जो भी है इसको जलने से एसा जी सबहुंड हो जाएंगे शलॉध Een इस अलाइं श हम करीं यह मैं आपको बताने जा रहे है आहा हुआ कि इस सह इसक तो इससाबL यह पहले आपको मैं बता दो कि यह दो चीज़ है एक तो प्यास की बींज है और दूसरी कलुंजी है इसको प्यास की बींज कहते हैं देखिए आप देख सकते हैं कि एक ही जैसी काली बींज हैं आपको पता भी नहीं चलेगा कि यह क्या है यह क्या है तो मैं आपको बता दो कि एक कलुंजी है और एक प्यास की बींज है इसको अमला हल दी कहते है यह अपने चेहरे पर बहरा सकते है यह पंसारी के आराम से आसानी से आप आपको मिल जाएगी और यह रहा इसको लोबान कहते हैं यह लोबान है और यह तेज पत्ता है यह जो हम सालम में डालते हैं हमेशा अपने किचन में रहता है तो इसको तेज पत्ता कहते हैं और यह लैसन के चल्के जो हमें ऊस्तामाल करते हैं उपर से चल्पियास के चल्के तो अभी हमको क्या करना है यह सारी चीज़ें इसको अधो नता मोटब ले गता मोटब कोटने के बाद इसको भी थोड़ा पतर सी माल कर जाक हो आपको क्या करना है इन सारी चीजों को आप कूटने के बाद यह सारी चीजें एक कर दें मिला लें इनको सारी चीजें को मिलाना मिलाना रहता है और मिलाने के बाद आपको मैं बताती हूं कि यह सारी चीजें मिलाने के बाद अभी आपको मता दियों कि इस सारी चीजें मिलाने के वाइद इसको यह कैसा होता है देखिए यह जो सारी चीजें हैं इसको मैंने सब मिला ली हूँ आप देख सकते हो कि आप देख सकते हैं को इस सारी चीजें हमने मिलाकर एकट्टी कर दिये हैं और इसको हम क्या करना है हफ़ते में एक बार हफ़ते में एक बार आप इसको कोईला जिसे जो लकडी वाला कोईला रहता है न वो कोईला इसको जाला जाएं जब आग अची तरह से अग बनकर लाल हो जाएगे तो उस वक्त आप इसको आग में त में थोड़ा थोड़ा अ ermी तो एसा तोड़ा थोड़ा आप डालते जाए और यह पतियां म्ही डालना है इसमें जीजा कि ये प्यास की चिलके हैं ये लसन की चिलके हैं ये जो पती है ये पती न देखो ये वाली ये ये पती पतियां है ये सारे आप आग में थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा करके डालते रहें कि कि अब जब अग में इसको डालोगे तो बहुत सारा दिन द्वास द्वाएंगा तो इस द्वास को आपको क्या करना है आपके शहरोंै बातरोंаю है आपके ओलकी है और जहां कोड़ा कच्रा रहता है आपका स्वोफा है किसा जहां आपको धुआ देना है जैसा जैसा धुआ दोगे तो घर में धुआ फैलेगा और जो कीडिया है कीडें मच्छर do make rich दें एक सुम्तिया है कहता मन जाएंगे और आपके घर में एक बहुत थी प्यारी खुश्वू इतनी प्यारी खुश्वू आएगी कि आपको दो तीन दिन आपके घर में ऐसी ही खुश्वू रहेगी आप बेड्रूम में खासकर आप बेड्रूम में आप इसको थोड़ा सा धुवान भर दें और थोड़ी देर के ल के उसमें आपकी बेडरूम में कि search at you ne who be ? यह जो भीमारियां फैली हमेशा आती जाती रहती हैं जैसे के बचचें बच्चों को सर धियां गई जुकाम हो बुखार आ गया ये सारी बीमारियां जो है हमेशा घर में कम से कम बहुत थी कम इसा कि इन्सान साल में या दो साल में आदमी बे घर में कोई ना कोई एक मिंबर जो रहे था साल दो साल में एक बार बीमार होएगा तो आप इसको जलाएं आप इस्तामाल करें आप जला कर देखें इसमें कितना फायदा है आप खुद देख सकते हो अप जलाने के बाद आप मुझे बताएं और आप सब को शेयर करें और सबको बताएं कि आप पहले तो आप इस्तामाल करें आप इस्तामाल करने के बाद आपको अच्छा लगए का तो आप सबको शेयर करें और मुझे बताएं कि जलाने के बाद आपको कितना फाइदा हुआ है और कितने खुश वो घर में आई है आपको कैसा सुकुन मेसुस हुआ है ये भी मुझे आप बताएं इसके इंशालला फिर नेक्स्ट वीडियो आपके लिए मैं तयार करूंगी ये जो मेरे तजरुबात है ये मैं आप तक पहुंचाऊंगी जिसको बोते हैं एक्सपिरियंस ये जो मेरे मुझे बच्पन से जो एक्सपिरियंस है अपने वालिद साफ से मिला है तो इन्शालला मैं हमेशा आपको शेयर करती रहूंगी चोटी-चोटी बातें भी आपको मैं बताते रहूंगे तो आपको भी फाइदा होए आप दूसरों को भी फाइदा पहुंचाए क्योंकि अगर हम को जो चीज़ पता है हम दूसरों को भी बताते हैं तो एक तरीके से जज़ा इसका खैर मिलता है जजा एक खैर बिलते हैं कि हमेशा सवाब मिलता है सवाब जारिया जिसको कहते हैं सवाब जारिया तो सवाब जारिया का काम आप भी करना शुरू कर दें इन्शालाँ आपको सबको सेतन रुस्ती दे शिपाय भी देख हुआते जीमे दें आपको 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 माल करें मेरी बताईवे चीज़ें अल्ला हाफिज